कंटेंट क्रिएटर हो या एस्पायरिंग इंस्टाग्रामर या यूट्यूबर हो, जो भी सिचुएशन है दोस्तों, अगर आप एक माइक की तलाश में हैं तो आज का वीडियो आप ही के लिए होने वाला है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं boya B Y M M one shotgun mic के बारे में। साथ ही साथ मैंने एक tripod भी मंगाया है क्योंकि भाई तुम्हारा व्लॉग्स बनाते रहता है। मेरा vlogging चैनल भी है विशाख पांडे नाम से, आपने चेक नहीं किया तो चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों, आज हम इसी को अनबॉक्स करने वाले हैं, इसके फीचर्स देखने वाले हैं और टेस्ट भी करेंगे अलग अलग सिचुएशन में। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए, दोस्तों स्वागत है आपका अल्फा गैजेटेरियन चैनल में। मेरा नाम है विशाख, आ गया हूँ बिल्कुल बाल वाल कटा के मैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं ये माइक कैसा है। दोस्तों, ये है boya B Y M M one का मेन केस, जिसके ऊपर लिखा है universal cardioid microphone compatible with, यहाँ पे डिवाइसेस दिए हैं और पीछे की तरफ दोस्तों माइक के स्पेसिफिकेशंस दिए हैं। और उसके अलावा दोस्तों मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि यहाँ पैकेजिंग अच्छा नहीं हुआ है। ये मुझे लगता है मेरे वाले में या कुछ आइटम्स में ही ये प्रॉब्लम होता होगा, क्योंकि मुझे जो boya B Y M one मिला था उसका पैकेजिंग काफ़ी अच्छा था, लेकिन यहाँ पे इसको मैंने सेलो टेप लगा के मैंने जानबूझ के चिपकाया है ताकि हम प्रॉपर unboxing कर पाएँ। तो चलिए अब खोल के देखते हैं। ये है दोस्तों, दिस इज़ ऑल. और उसके अलावा यहाँ पे अंदर की तरफ हमें और दो पेपर वर्क दिख रहे हैं। एक तो वारंटी कार्ड है जिसमें आप इसको फिल कर सकते हैं, और ये है बोया के स्टिकर्स। जस्ट लाइक आपको आईफोन में एप्पल का स्टिकर मिलता है, यहाँ आपको बोया का स्टिकर मिल रहा है। पर मुझे यही समझ नहीं आता कि इसको चिपकाएं कहाँ, किसी को पता हो तो कमेंट्स में ज़रूर बता दीजिएगा। उसके अलावा दोस्तों ये है यूज़र मैनुअल, जिसको आप रेफ़र कर सकते हैं कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो। पर मैं आपको बोल रहा हूँ आपको कोई ज़रूरत नहीं रेफ़र करने के लिए, पूरा वीडियो देखते रहिए, मैं सारे स्पेसिफिकेशंस और सारे फीचर्स एक्सप्लेन कर देने वाला हूँ इसी वीडियो में। उसके बाद है दोस्तों ये हमारा मेन माइक। ये है एक्चुअली माइक दोस्तों, ये ऊपर की तरफ विंडशील्ड है या फर जो भी बोलो आप इसको, विंडशील्ड ही बोलते हैं। और ये है माइक जो कि अंदर की तरफ है, ये है मेन माइक। पर इसको विंडशील्ड के साथ ही यूज़ करना बेटर रहता है, मतलब विंड के थ्रू अगर नॉइस होता है तो वो भी रिड्यूस हो जाता है। इसको साइड में रखते हैं, कनेक्ट करेंगे। उसके अलावा दोस्तों दो केबल हैं, एक smartphone के लिए, एक कैमरे के लिए, डीएसएलआर के लिए। तो ये है smartphone वाला जिसमें लिखा भी हुआ है। उसके अलावा ये है एंटी शॉक माउंट, को किसी भी तरह का शॉक आपके माइक में रिकॉर्ड ना हो उसके लिए ये है। ये भी हम देखेंगे इसको कैसे कनेक्ट करना है। उसके अलावा दोस्तों ये एक छोटा सा स्टिकर टाइप का कुछ लग रहा है, क्वालिफाइड सर्टिफिकेट है कि आपका माइक जो है it is qualified for everything. और ये सिलिका जेल है, ये भी दे दिया है इन्होंने। और फाइनली आपको मिलता है ये पाउच। इस पाउच में आप अपने boya B Y M M one mic को रख सकते हैं। और देख सकते हैं आप ये कि boya B Y M one mic के पाउच से बड़ा है ये, क्योंकि माइक का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। तो हर जगह आपको ये केस लेके ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इस पाउच में डाल लीजिए और आप अपना अपने बड़े वाले माइक को कहीं भी लेके आराम से जा सकते हैं। उसके अलावा मैंने दोस्तों ये tripod ऑर्डर किया है, ये डिजिटेक का tripod है, mini tripod.
ये है दोस्तों, ये वैसे एक पैकेट में आता है, पर मैंने इसको पहले अनबॉक्स कर लिया था, इसलिए मैंने पैकेट हटा दिया है। और उसी के साथ आपको एक माउंट भी मिलता है। नीचे की तरफ जो हमारा mini tripod है, इसका जो स्टैंड है, ये मैक्सिमम इतना जाता है। और ये जो बटन्स हैं इससे ये लंबे भी हो जाते हैं, लेकिन क्योंकि ये mini tripod है तो एक लिमिट तक ही लंबा होता है, बड़े ट्राइपॉड जैसा लंबा नहीं होगा। ये इसका मैक्सिमम साइज़ है। और अगर आप चाहते हैं कि ये जो पैर हैं ये इतना ना फैलें, तो ये जो ऊपर वाला ये जो रोलर है इसको आपको बस एक बार घुमाना है। अब देखिए ये रेस्ट्रिक्ट हो गया कि ये इतना तक ही जाएगा। तो ये आपकी मर्ज़ी है, अगर आप ऊंचा रखना चाहते हो अपने इस ट्राइपॉड को तो इसको इस जगह पे रखो, और अगर पैर को और फैलाना चाहते हो और हाइट थोड़ा कम चाहते हो तो फिर इस वाले रोलर को एक और बार घुमा देना है, और अब ये मैक्सिमम पे चले जाएंगे ये जो पैर हैं इस ट्राइपॉड के। As simple as that my friends. दोस्तों unboxing के बाद सेटअप की बात कर लेते हैं। तो ये है हमारा मेन माइक, ये अंदर वाला माइक है, ऊपर वाला विंडशील्ड है। ये जो एंटी शॉक माउंट है ऊपर की तरफ, ये यहाँ लगेगा कुछ इस तरीके से। थोड़ा सा हार्ड प्रेस करना पड़ता है, थोड़ा आराम से करिएगा क्योंकि प्लास्टिक है, कहीं बेंड ना हो जाए, टूट जाएगा अदरवाइज। अब दोस्तों देखिए ये जो नीचे वाला रोलर है ये जाएगा ट्राइपॉड पे, ओ नहीं सॉरी ट्राइपॉड पे नहीं, ये जाएगा cold shoe mount पे। सिंपल वाले ट्राइपॉड माउंट में ये नहीं होता है, ये देखिए यहाँ नहीं है, यहाँ है। तो ये ज़रूरी है short gun mic को अटैच करने के लिए, और बाकी सब सेम है। तो ये जो इस ट्राइपॉड के साथ जो आया था माउंट उसको मैं निकाल देता हूँ, और जो अलग से cold shoe mount मैंने मंगाया है उसको यहाँ अटैच कर देते हैं। तो ये मैं लगा दे रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे, ये लग चुका है। अब यहाँ पे ऊपर जो जगह है यहाँ पे जाएगा वो एंटी शॉक माउंट। ये वाली जो जगह है नीचे के तरफ से, ये इसमें से नीचे से ऐसे जाएगा, हाँ, और ये बंद। लेकिन दोस्तों ये अभी तक लॉक नहीं हुआ है, ऑल्दो ये काफ़ी टाइट है, पर लॉक करने के लिए ये जो रोलर है इसको हम घुमा देंगे उल्टा तरफ, तो ये इवेंचुअली पूरा कस के पकड़ लेगा इसको और टाइट हो जाएगा। बस आपको दोस्तों फ़ोन को लेना है और यहाँ पे लगाना है। लेकिन एक चीज़ अभी भी बाकी है जो कि है वायर। तो दोस्तों ये वाला केबल आपको लेना है, T R R S cable इसको बोला जा रहा है according to the user manual. इसमें कोई स्प्रिंग टाइप का नहीं है, वो जिसमें है वो टी आर एस केबल है, वो कैमरा के लिए है। और दोस्तों ये जो एल शेप्ड जैक है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि ये माइक्रोफोन के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ब्लैक कलर का पर्ची है इसमें लिखा हुआ है कि ये माइक्रोफोन के लिए, मतलब माइक्रोफोन में पीछे जो स्पेस है यहाँ पे ये लगेगा। इसको भी हल्का सा प्रेस करेंगे, हाँ हो गया। और ये वाला जो है दोस्तों ये लग जाएगा यहाँ पे।
आपके फ़ोन में। तो दोस्तों ये आपका vlogging setup पूरा तैयार हो चुका है, बस आपको vlogging शुरू कर देना है इसके बाद कि स्वागत है दोस्तों नए व्लॉग में, मेरा नाम है विशाख, आज हम जाने वाले हैं सो एंड सो, जहाँ जहाँ जो भी आपका व्लॉग का स्क्रिप्ट है उसके अकॉर्डिंग। और सेम चीज़ दोस्तों, अगर आप इसको अपने मेन tripod से कनेक्ट करना चाहते हैं, इसको मैं फिलहाल बंद कर देता हूँ, अगर आप इसको मेन tripod से कनेक्ट करना चाहते हैं तो सेम प्रोसीजर ऊपर वाला जो है वो आपको मेन tripod पर लगा लेना है। ये जो cold shoe mount है ये tripod के ऊपर लग जाएगा बस, बाकी सब सेम है। और दोस्तों ये setup लेके आप बाहर निकलोगे तो जो नहीं समझते हैं vlogging वो तो आपको वियर्ड लुक देने वाले हैं कि यार ये क्या लेके जा रहा है, लेकिन जो समझते हैं वो हो सकता है आपसे पूछे भी। जैसे आज ही मुझे एक लड़के ने पूछा, मेरे ही एज का लग रहा था, कि आप vlogging करते हो क्या, तो मैंने बोला हाँ। तो ऐसे में अच्छा है, आपको घुलने मिलने का, आपको बताने का भी मौका मिलता है कि हाँ यार मैं vlogging शुरू किया हूँ या मेरा vlogging चैनल है, तो आप उनको बता बता भी सकते हो। और दोस्तों ये तो जैसा कि मैंने कहा फ़ोन को हॉरिजॉन्टल रखने के लिए है, अगर आप फ़ोन को वर्टिकल करना चाहते हैं तो ये जो स्क्रू है इसको आपको लूज़ कर लेना है। अब देखिए ये लूज़ हो गया है और यहाँ पे ये जो जगह है ये इसी के लिए है कि आप अपना फ़ोन वर्टिकल ले जा पाएँ, और यहाँ पे लाके फ़ोन को इसको टाइट कर दीजिए स्क्रू को। अब देखिए पूरा setup वर्टिकल हो चुका है। तो ये आप इंस्टा रील या यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको नीचे से 3.5 पॉइंट mm जैक में इसको लगा देना है और you are good to go. ये भी एक दूसरे तरह का setup है हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल वीडियोस के लिए या फोटोज़ के लिए। दोस्तों इस माइक की एक और बहुत अच्छी बात ये भी है कि इस माइक में आपको कोई बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं ये boya by mm1 जो माइक है ये वाला, इसमें भी, इसमें अगर आप smartphone के साथ इसको यूज़ करते हैं तो फिर आपको बैटरी की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप डीएसएलआर के साथ यूज़ करते हैं तो फिर आपको बैटरी लगाना होगा इसके इस वाले जगह पे। यहाँ पे ये खुल जाता है और इसमें बैटरी लग जाती है। वैसे इस पर भी मैंने डिटेल वीडियो बनाया है जो इसको मैं आई बटन में डाल रहा हूँ, आप देख लीजिएगा उस वीडियो को भी। लेकिन इसमें दोस्तों आप चाहे smartphone के साथ यूज़ करें, डीएसएलआर के साथ यूज़ करें, इसमें आपको कहीं बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा पॉइंट लगा मुझे इस वाले माइक का। और दोस्तों वापस निकालने के लिए आपको इसको उल्टा घुमाना है इस रोलर को, ताकि ये पहले खुल जाए। उसके बाद आपको थोड़ा टाइट है ये प्रेस करना पड़ता है, बस आराम से करिएगा टूट ना जाए। ये इस तरीके से प्रेस करना पड़ता है और ये निकल चुका है।
तो दोस्तों अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं वो आ रही है डायरेक्टली इस boya B Y M M one shotgun mic से। आप समझ पा रहे होंगे आवाज़ कैसी है। अब मैं इसको डिस्कनेक्ट करूंगा और फिर आप समझ पाएंगे कि फ़ोन का इंटरनल माइक्रोफोन कैसा है। अगर आप ईयरफोन लगा के सुन रहे होंगे या सुनेंगे तो फिर आपको बेटर डिफरेंस समझ में आएगा।
तो दोस्तों ये डिस्कनेक्ट हो चुका है। अब जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं वो आ रही है डायरेक्टली फ़ोन के इंटरनल माइक्रोफोन से। आप समझ पा रहे होंगे फ़ोन का इंटरनल माइक कैसा है, लेकिन दोस्तों ये डिपेंड करेगा कि आपके पास कौन सा फ़ोन है, तो ये डिफर कर सकता है, मतलब अलग हो सकता है। चलिए आउटडोर का भी डिफरेंस देख लेते हैं एक बार।
दोस्तों मैं अभी छत पे आ गया हूँ इस boya B Y M M one mic को चेक करने के लिए कि छत पे कैसी आती है इससे आवाज़। वैसे हवा भी हल्की हल्की चल रही है और थोड़े बहुत चिड़िया की आवाज़ भी आ रही है, रोड पे गाड़ी वगैरह की भी आवाज़ आ रही है थोड़ी थोड़ी, तो आपको समझ में आ रहा होगा आवाज़ कैसी है। वैसे फ़िलहाल boya B Y M M one से जब रिकॉर्ड हो रहा है तो मैं थोड़ा दूर जाता हूँ, जिससे आपको पता चलेगा कि डिस्टेंस पे भी आवाज़ कैसी है, क्लियर है क्लियर नहीं है, you will get to know. तो अब मैं जा रहा हूँ धीरे धीरे दूर माइक से और मेरे setup से।
और अब मैं हूँ अराउंड पता नहीं कितनी दूर हूँ, लेकिन हूँ काफ़ी दूर हूँ। और ग्रेजुअली अब मैं हूँ छत के दूसरे एंड पे। नॉर्मली जितनी ज़ोर से बात किया जाता है मैं उतनी ज़ोर से ही बात कर रहा हूँ, तो आप समझ पा रहे होंगे मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है या नहीं। अब हम इस माइक को डिस्कनेक्ट करेंगे और देखेंगे फ़ोन के इंटरनल माइक्रोफोन से कैसा रिकॉर्ड होता है, और फिर आपको समझ में आएगा कि boya BY-MM1 जो ये short gun mic है और फ़ोन का जो इंटरनल माइक्रोफोन है, दोनों में क्या फ़र्क है। और अब मेरी आवाज़ आ रही है फ़ोन के इंटरनल माइक्रोफोन से, तो आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा आउटडोर कंडीशंस में, खास करके छत पे। वैसे दोस्तों जिस फ़ोन से मैं ये वीडियो अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो है सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी वन। तो ये सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी वन का इंटरनल माइक्रोफोन है जिसकी आप आवाज़ सुन रहे हैं अभी। तो दोस्तों मैं इस माइक को लेके बाहर आ चुका हूँ boya BY-MM1 को, ताकि हम बिजी स्ट्रीट्स पे भी और आउटडोर भी देख पाएँ कि इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है और आपको हेल्प हो एक अच्छा डिसीजन लेने में। और मैं कैमरा की तरफ भी देखने वाला हूँ, मैं इधर उधर नहीं देखने वाला ताकि कौन देख रहा है नहीं देख रहा है, लोग को थोड़ा अजीब लग सकता है क्योंकि ऊपर पता नहीं क्या अजीब कुछ लगा हुआ है।
तो अब मैंने माइक को डिस्कनेक्ट कर दिया है और अब जो आवाज़ आ रही है फ़ोन के इंटरनल माइक्रोफोन से आ रही है। तो अब देख सकते हैं कैसी आवाज़ है और आवाज़ में डिफरेंस क्या है। और लोग भी देख रहे हैं, अभी तो एक बंदे ने मेरे से पूछा भी vlogging, मैं बोला हाँ।
तो दोस्तों अगर प्राइस की बात करें तो इस boya BY-MM1 mic का फ़िलहाल प्राइस है 1680, मैंने चेक किया अमेज़ॉन पे। वैसे दोस्तों ये डिफ़र करता रहता है, जिस टाइम पे आप चेक करें हो सकता है थोड़ा अलग हो इससे, क्योंकि कई बार मैंने देखा है 1800 1900 ऐसे भी प्राइस रहता है। पहले और ज़्यादा होता था 2500 एंड इवन 2500 प्लस भी मैंने इसका प्राइस देखा है, पर अभी कम हो गया, 2000 के अंडर में ही आ गया है। उसके अलावा दोस्तों ये जो ट्राइपॉड है, अगर आप vlogging के लिए लेना चाहते हैं तो मुझे ये ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा लगा, mini tripod है ये। इसके साथ एक tripod होल्डर आता है या tripod माउंट आता है, ये दोनों पेयर, इसका प्राइस है 349, ये इसका केस है। और दोस्तों इसके अलावा सेपरेटली ये जो cold shoe mount है इसका प्राइस था 265, ये भी थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है पर जनरली इसी के आसपास रहता है। तो दोस्तों ये तीन चीज़ें आपको लगेंगी अगर आप vlogging शुरू करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ ये माइक को लेना चाहते हैं तभी मैं बोलूँगा कि आप इस cold shoe mount को साथ साथ ज़रूर ले लें, तो फिर आपका setup करना आपको काफ़ी आसान होगा। वैसे मेरा एक दोस्त है Mubasir, shout out to Mubs vlogs, उसका भी यूट्यूब चैनल है, उसके वीडियो में मैंने देखा था कि उसने ऊपर से सेलो टेप से पैक कर दिया था उसको, तो वो भी आप कर सकते हैं। मुझे थोड़ा इजी setup चाहिए था इसलिए मैंने ये ले लिया। और मैं बोलूँगा कि आप अगर अवेलेबल हो, एक, एक आध बार तो ये अवेलेबल भी नहीं था, मैंने ऑर्डर किया था, नॉट डिलीवरेबल या नॉट अवेलेबल दिखा रहा था, पर फाइनली मुझे मिल गया। अगर अवेलेबल हो तो ज़रूर से ले लें, आपका setup काफ़ी ईजी हो जाएगा। वैसे दोस्तों इन तीनों प्रोडक्ट्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हो इन्हें। तो दोस्तों ये था boya BY-MM1 shotgun mic से रिलेटेड वीडियो, जो कि एक budget और एक अच्छा short gun mic है। अगर आपका कोई भी सवाल है तो उसको कमेंट्स में ज़रूर पूछें, साथ ही साथ जो भी आपको इस माइक का फीचर अच्छा लगा वो भी कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को ज़रूर से लाइक करें, इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें, और अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, ताकि जैसे ही मैं वीडियोज़ डालूँ ऐसे वीडियोज़ आप तक पहुँच जाएँ। तो thank you guys, thank you so much for watching. मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.